ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। आप सबको पता है कि श्राद्ध पक्ष की जो नौमी तिथि है वो आ गई है। आज कोई भी ऐसा घर नहीं होगा जहां पर लोग बीमार ना रहते हो। किसी को छोटी बीमारी होती है तो किसी को बहुत बड़ी बीमारी होती है। पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे समझा रहा हूँ। बस आपको तिल के कुछ दाने लेने हैं और एक पत्ते पर रखना है, आपके घर से बीमारी हमेशा के लिए ख़त्म होगी। कैसे करना है पूरी वीडियो बहुत ही प्यार से समझाऊंगा, लेकिन उससे पहले वीडियो को आप लाइक करें। आवाज़ जो भी लोग पहली बार सुन रहे हैं चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, ठीक है। देखो कौन सी चीज़ की ज़रूरत है, बहुत ध्यान से समझिएगा। जो स्क्रीन पर आपके एक पत्ता दिख रहा होगा ना, ये कौन सा पत्ता है? ये वट वृक्ष का पत्ता है, जिसको हिंदी में हम लोग कहें तो बरगद का पत्ता है या फिर इंग्लिश में कहें तो बनियान ट्री का पत्ता है, ठीक है। इस तरीके से एक पत्ता लेना और उसके बाद यहाँ पर आपको काला तिल दिख रहा होगा, ठीक है। कितनी काले तिल लेनी? एक चुटकी काले तिल लेना। उस एक चुटकी में चाहे नौ काला तिल आ जाए, चाहे तो ग्यारह आ जाए, चाहे जितना भी आ जाए, लेकिन एक चुटकी लेना, ठीक है। और साथ ही साथ एक चुटकी जौ लेना है। आपको यहाँ पर बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि यह गेहूँ है क्या। देखो जो जौ होता है गेहूं का ही एक रूप होता है। जो गेहूं होता है ना, जब गेहूं निकलता है उसी के साथ जौ भी निकलता है, ठीक है। तो आपको जौ लेना है, गेहूं नहीं जौ लेना है, थोड़ा सा एक चुटकी जौ लेना। उसके बाद ये जो बरगद का पत्ता है, वट वृक्ष का पत्ता है, इस वट वृक्ष के पत्ते पर थोड़ा सा आपको काला तिल रखना है और थोड़ा सा आपको जौ के कुछ दाने को रख देना है। और जो व्यक्ति आपके घर में बहुत ज़्यादा बीमार रहता हो उसको क्या करना है, आपको इसी पत्ते को इक्कीस बार उसके ऊपर से उवारना है, यानी घुमाना है। अब आप कहोगे भैया कैसे घुमाएं, देखो समझाता हूँ एक ड्राइंग बना के, है ना, आप लोग के लिए बहुत कुछ करता हूँ मैं। <laughs> देखो जैसे मान लेते हैं कि कोई व्यक्ति है, वो बेड पे इस तरीके से लेटा हुआ है, गुस्साना नहीं, समझाने की कोशिश कर रहा हूँ बस, ठीक है। इस तरीके से मान लो कोई व्यक्ति लेटा हुआ है, आपको क्या करना है, यही वटवृक्ष के पत्ते पर जो आपने काला तिल और जौ लिया है ना, उसको क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, यानी जिस दिशा में घड़ी घूमती है, इस तरीके से कितनी बार घुमाना है, उसके चारों तरफ इक्कीस बार आपको घुमा लेना है। कितनी बार? इक्कीस बार, ठीक है। इस तरीके से करते हुए इक्कीस बार घुमाना और इक्कीस बार घुमाने के बाद आपको उस पत्ते को ले जाकर के पीपल पेड़ के नीचे रख देना है या फिर किसी भी नदी में, बहती नदी में उसको डाल देना है और कुछ भी आपको करने की ज़रूरत नहीं है। कोशिश की है बहुत अच्छा समझाने की। अगर आपको वीडियो पसंद आया करे लाइक ज़रूर किया करिए और अपने दोस्तों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ शेयर किया करिए। मेरी फीस छोटी सी है, वो फीस है कि वीडियो को आपको लाइक करना है और जो भी लोग आवाज़ पहली बार मेरी सुन रहे हैं चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। कुछ पूछना हो नीचे कमेंट में ज़रूर पूछिएगा।